हेलो फ्रेंड, नमस्कार दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। ये कटेला जैसा जो पौधा देख सकते हैं मेरे वीडियो के माध्यम से, ये अपने घरों के आसपास में जरूर देखे होंगे, या जो बंजर जमीन रहते हैं वहाँ पे बहुत आसानी से ही उग जाते हैं। इसका थोड़ा सा आज मैं आप लोगों को परिचय करा दूँ, फिर इसका गजब का मैं आप लोगों को फायदा बताऊंगा। इसे कटसरिया के नाम से जानते हैं या bjradanti कहा जाता है। कटीला होता है और bjradanti क्यों बोलता है, हमारे दांतों को वज्र के समान मजबूत बना देते हैं। तो इसी का बहुत सारा आज मैं आप लोगों को फायदा बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों, मेरे चैनल का उद्देश्य है सबका कल्याण हो, सबका हित हो, सबका भला हो। मेरे वीडियो में व्यूज आए या ना आए, सब्सक्राइबर बढ़े या ना बढ़े, इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं चाहता हूँ मेरे वीडियो में जितने भी मैं आप लोगों को प्राकृतिक उपचार सिखाता हूँ, ayurvedic upchar सिखाता हूँ, वो थोड़ा सा आप समझे, जनहित में इसका प्रयोग कर सके, सबका कल्याण कर सके, अपना खुद का कल्याण कर सके। बस दोस्तों, मैं आप लोगों को ये बात बताना चाहूँगा, अगर मेरे YouTube वीडियो को देख करके किसी एक भी आदमी का भला होता है तो मैं ये समझूंगा कि मेरे YouTube चैनल में आ जाना सार्थक हुआ। मैं आप लोगों को जड़ी बूटी की जो भी जानकारी बताता हूँ, अगर वो जड़ी बूटी का प्रयोग करते हैं आपका भला होता है तो आज मेरे YouTube में आना सार्थक हुआ। हमारे चैनल का बिल्कुल ही मकसद नहीं होता कि हम YouTube से पैसा कमाएं, बल्कि दोस्तों हमने अपने चैनल में जितने भी YouTube से पैसा कमाते हैं, अधिकतर पैसे हमने दान दक्षिणा मंदिरों के निर्माण में, गरीबों में कर दिए हैं। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपको भी किसी भी प्रकार की कोई परेशानी तो आप मुझे हरिओम केयर तीन सौ पाँच at the rate Gmail dot com पर मेल करके पूछ सकते हैं। चलिए इसके मैं फ़ायदा बता देता हूँ। मेडिसिन दवा जाने के कारण इन पेड़ पौधों की जानकारी को धीरे धीरे हम भूल रहे हैं। तो तीन से चार मिनट की वीडियो बनने वाली है। यह वीडियो आपको हमेशा काम आएंगे, क्योंकि कोई भी जानकारी व्यर्थ नहीं होती, अभी नहीं तो बाद में चल करके काम आएंगे। और इस उपाय को आप, आप जो है स्वयं नहीं करना चाहते तो दूसरे को भी बता सकते हैं। वैसे मेरे वीडियो के टाइटल और थंबनेल में देख ही चुके हैं, बताने की जरूरत नहीं है कौन सा जानकारी बताने वाला हूँ। सबसे पहले बताना चाहूँगा, ये दांतों के दर्द को ठीक करता है। अपने एक चैनल उसमें भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ। जिन लोगों के अगर अक्सर दांतों में दर्द बना रहता है, bjradanti नाम क्यों पड़ा है? क्योंकि वज्र के समान दांतों को बना देते हैं। नाम से स्पष्ट है, bjradanti यानी कि दांतों को वज्र के समान बनाने वाला। तो अगर किसी के दांतों में दर्द अक्सर होता है तो इसके छाल को, है ना, छाल के मतलब इसके छोटा सा छिलके निकाल ले और छिलके को चूसते रहने से जो हमारे दांतों में होने वाले दर्द होता है वो जड़ से समाप्त हो जाते हैं। अगर काकचंडीश्वर कल्प तंत्रम के अनुसार बताना चाहूँगा, अगर इक्कीस दिनों तक इसके छाल को चूसा जाए तो हमारे दांत वज्र के समान बन जाते हैं। आप लोहा को भी अपने दांतों से तोड़ सकते हैं, इतना ज़्यादा मजबूत बन जाते हैं। और ग्रंथों में लिखे बात को झूठलाया नहीं जा सकता। ये पहला प्रयोग है। दूसरा प्रयोग बताता हूँ। अधिकतर बहुत से लोग सेक्सुअल संबंधित समस्या से परेशान रहते हैं और इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए तरह तरह की मेडिसिन दवा का प्रयोग करते हैं। लेकिन मैं बताना चाहूँगा, किसी भी प्रकार के दवा का प्रयोग मत करें, इसके बीज का एक बार प्रयोग करके देखें। काकचंडीश्वर कल्पतंत्र में ये बताया गया है, अगर इसके बीज को मुख में धारण किया जाए तो वीर्य का स्तंभन हो जाता है। जब तक कि इसके बीज को मुख में धारण करे रहेंगे तब तक कि वीर्य का स्खलन नहीं होता। तो ये बाजीकरण का भी काम करते हैं। इस प्रकार की जानकारी हम अपने चैनल में बहुत सारे अच्छे अच्छे जो जानकारी हाइडिंग करके रखे हैं, अब आप लोगों को फिर से अच्छे अच्छे जानकारी बताएंगे। हम चाहते हैं कि सभी को फ्री में आयुर्वेद की जानकारी हो, ताकि आप आने वाले समय में इस प्रकार की गुप्त समस्या से छुटकारा पा सके। बहुत से लोग शर्मा के कारण डॉक्टरों को पूछ नहीं पाते।
तो इसके बीज को मुख में धारण करने से वीर्य का स्तंभन हो जाते हैं। जब तक कि मुख में इसके बीज को धारण करे रहेंगे तब तक कि वीर्यपात नहीं होते। तो यही थे कुछ इसके फायदे। और भी इसका बहुत सारा फायदा बताऊंगा bjradanti के आने वाले वीडियो में बताऊंगा। ये हमारे हड्डी को वज्र के समान मजबूत बना देते हैं और भी इसका बहुत सारा फायदा बताऊंगा। ये थे आज के छोटी सी जानकारी। जानकारी कैसा लगे हमें जरूर बताना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।